गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AMU CLASSES के सुपर संडे स्पेशल सीरीज के आज के इस वीडियो में। तो मित्रों तैयार हो जाइए, बेहतरीन प्रश्नों की आज की सीरीज है और आज की ये शाम सुपर संडे स्पेशल सीरीज में देखते हैं आपका परफॉर्मेंस क्या है। और कल एक प्रश्न था जो हम लोग का पहला ही प्रश्न था जो बाई मिस्टेक जो है मुझसे मिसिंग हुआ और उसका उत्तर मैंने जो है गलती जो है दे दिया, जिसके कमेंट्स बहुत सारे आए कल, तो उस प्रश्न को मैंने इसमें शामिल भी कर लिया है, जिसके उत्तर को क्लियर कर दिया जाएगा आज कि उसका उत्तर जो है जॉन मीरो ही होगा। ठीक है, तो चलिए, अच्छी बात है कि आपने ध्यान दिया, मेरा ध्यान पहले ही क्वेश्चन से हट गया था उस, और मैंने उत्तर कुछ गलत गलत दे दिया। तो चलिए फटाफट तैयार हो जाइए अपने कमेंट्स को करने के लिए। सुपर संडे स्पेशल सीरीज का आज का पहला प्रश्न आपके सामने है और चैनल पर पहली मर्तबा है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा विथ बेल आइकन ताकि नोटिफिकेशन अपडेट होता रहे, और हमारे Facebook page AMU CLASSES ART को जरूर फॉलो कर लीजिएगा। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, संडे सीरीज में कह रहा है, सबसे पहले अल्टमीरा गुफा के प्रवेश द्वार को किसने देखा? सबसे पहले जो है अल्टमीरा गुफा के प्रवेश द्वार को किसने देखा है, ये हमारा पहला प्रश्न है। मुगल सैनिकों ने देखा, प्राग ऐतिहासिक मानव ने देखा, शिकारियों ने देखा, या इनमें से कोई नहीं। तो सुपर संडे स्पेशल सीरीज के पहले प्रश्न की शुरुआत हो चुकी है और आपके कमेंट्स की शुरुआत हो जानी चाहिए, क्योंकि आज के वीडियो आपको बहुत सुपर जो है और अच्छे प्रश्नों के साथ मिलेंगे। और हम आपको मैंने कल कहा भी था कि आज एक आखिरी में प्रश्न है आपका, जिस प्रश्न का उत्तर आपको देना है। रिसेंटली प्रश्न है वो कला का, रिसेंट टाइम में उसके बारे में पता चला है। ठीक है, तो उसका उत्तर आप लोग देंगे। तो चलिए पहले प्रश्न का पहले शुरुआत करते हैं उत्तर से। तो पहले प्रश्न का उत्तर जो हमारा है वो हो जाएगा सी, शिकारी ने। किसने देखा अल्टीमीरा गुफा के प्रवेश द्वार को किसने देखा सबसे पहले? तो शिकारी ने देखा। ठीक है, यानी शिकार करने वाले शिकारी उनको देखे। आगे बढ़ते हैं, दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। दूसरा प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या दो का कहना है कि ईसाई कला का काल विस्तार किस शताब्दी में रहा? जो ईसाई कला है उसका काल विस्तार जो है वो कौन सी शताब्दी तक रहा, यानी किस शताब्दी तक ईसाई कला का काल विस्तार रहा? पूर्व चौदहवीं सदी तक, यानी चौदहवीं सदी से पहले की बात कर रहा है। मध्य पंद्रहवीं सदी तक, यानी कि मध्य मध्य जब पंद्रहवीं सदी जब शुरू हुई उसके मध्य यानी बीच तक, या मध्य चौदहवीं सदी तक, या पंद, पूर्व पंद्रहवीं सदी तक। तो इसमें से कौन सी सदी तक ईसाई कला का काल विस्तार रहा, ये आपका दूसरा प्रश्न है। तो फटाफट सुपर संडे स्पेशल सीरीज के आज के कमेंट्स को कमेंट्स करना शुरू कर दीजिए। कल के परफॉर्मेंस आपके बहुत अच्छे थे और उम्मीद करता हूं कि आज की सुपर संडे भी आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होगी। तो दूसरे प्रश्न का शुरुआत जो है उसका उत्तर सही होगा बी, मध्य पंद्रहवीं सदी तक। कब तक? मध्य पंद्रहवीं सदी तक। आगे बढ़ते हैं, तीसरे प्रश्न का जिक्र करेंगे। प्रश्न संख्या तीन देखिएगा क्या कह रहा है। तीसरे प्रश्न का कहना है कि अल्टमीरा गुफा के चित्रों में अधिकांशतः किस रंगों का प्रयोग हुआ है। ठीक है, अल्टमीरा की जो गुफा है उसके चित्रों में अधिकांशतः किस रंगों का प्रयोग हुआ है। चित्रों में अधिकांशतः जिस रंगों का यूज किया गया, क्या वो रंग पीला है, नीला है, हरा है या लाल गेरू है। ठीक है, तो ये है तीसरा प्रश्न। आप देख रहे हैं साथियों आज सुपर संडे सीरीज, और इस सुपर संडे सीरीज में आपके पास है बेहतरीन प्रश्नों की श्रृंखला, और उम्मीद करता हूं कि आज की परफॉर्मेंस आपकी बेस्ट होगी हमेशा की तरह। तो अल्टमीरा गुफा के चित्रों में अधिकांशतः जिन रंगों का प्रयोग हुआ साथियों वो रंग है लाल गेरू। क्या है? लाल गेरू। चलिए रुख करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या आपका चौथा। चौथा प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या चार का कहना है, किस काल में बहुत भड़कीले एवं चमकदार रंगों का प्रयोग हुआ। बहुत भड़कीले और चमकदार रंगों का यूज किया गया कौन से काल में? बरोक कला में, काल कह रहे हैं सॉरी कला, ठीक है, कौन से कला में भड़कीले और चमकदार रंगों का प्रयोग हुआ है? बरोक कला में, रोकोको कला में, पात्र कला में या आधुनिक कला में। ठीक है, तो ये है हमारा प्रश्न संख्या चार सुपर संडे स्पेशल सीरीज का। और कमेंट्स आपको करने हैं, उत्तर आपको देने हैं, और आज की स्पेशल सीरीज टेस्ट सीरीज को आज आपको जांचना है कि सुपर संडे में क्या है आपके परफॉर्मेंस बेस्ट। ठीक है, तो चौथा प्रश्न, चलिए उत्तर देख लेते हैं क्या होगा इसका। तो चौथे प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा ए, बरोक कला। किस कला में बहुत भड़कीले और चमकदार रंगों का प्रयोग हुआ? बरोक की कला में। ठीक है, चलिए आगे रुख करते हैं, पांचवें प्रश्न की तरफ चलेंगे मित्रों। पांचवा प्रश्न आपके स्क्रीन पे है और पांचवें प्रश्न का क्या कहना है देख लीजिए। पांचवा प्रश्न कह रहा है, उत्तरी स्पेन तथा दक्षिणी पश्चिमी प्रांत के कलात्मक गुफाओं का पता चला। उत्तरी स्पेन और दक्षिणी पश्चिमी प्रांत के जो कलात्मक गुफाएं थी उनका पता कौन सी सदी में चला? सत्रहवीं सदी के अंत में, उन्नीसवीं सदी के अंत में, सोलहवीं सदी के अंत में या फिर अठारहवीं सदी के अंत में। ठीक है, तो ये है पांचवा प्रश्न, किस सदी के अंत में उत्तरी स्पेन और दक्षिणी प्रा-, पश्चिमी प्रांतीय कलात्मक गुफाओं का हमें पता चला? ये आपको कमेंट्स करना है। और एक आपको मैं बात बता देता हूं कि पाँच जून से पाँच जून से साथियों हमारे फेसबुक पेज पे, हमारा जो फेसबुक पेज है Amu Classes Art, उस पर पाँच जून से पाँच से दस क्वेश्चन डेली आपकी लाइव क्लास चलेगी रात में नौ बजे। क्या बजे? रात में नौ बजे आपकी डेली लाइव क्लास चलेगी। कम से कम पाँच से दस क्वेश्चन डेली आपको वहाँ दिया जाएगा। तो दिया जाएगा तो वहाँ आपको उत्तर नहीं बताया जाएगा, लाइव क्लास में आपसे प्रश्न पूछा जाएगा और आप कमेंट्स के माध्यम से अपने उत्तर को देंगे और उन सभी उत्तरों को आपके वीडियो लाइव क्लास होने के ठीक एक घंटे बाद उस उत्तर को वहाँ पे मेंशन कर दिया जाएगा। मेरे फेसबुक पेज के ए, पेज पे उसका उत्तर मैं उत्तरमाला पूरा डाल दूंगा। यानी नौ बजे मैं लाइव क्लास लूँगा, जितना देर लगे उसके ठीक एक घंटे बाद मैं आपको जो है उसका उत्तर डाल दूंगा और आप लोग देख लीजिएगा कि क्या सही है। तो इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ना पड़ेगा, तो फटाफट आप लोग जुड़ जाइएगा हमारे क्लास में पाँच जून से। याद रखिएगा पाँच जून से आपके लाइव क्लास डेली हमारे Facebook page AMU classes art पे चलेगी। ठीक है, कम से कम उसमें पाँच से दस क्वेश्चन होंगे जिसको हम पूछेंगे और उसके ठीक एक घंटे बाद उसका उत्तर हम उसमें मेंशन करेंगे। तो पांचवें प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा बी, उन्नीसवीं सदी के अंत में। तो शामिल होइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़िएगा, फॉलो करिएगा पेज को, ताकि आप वहाँ पे अपना वहाँ भी कुछ ना कुछ आपको मिले। ठीक है, आइए छः नंबर प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या छः कह रहा है मस्तबा किसे कहते हैं। ठीक है, प्रश्न का कहना है मस्तबा किसे कहा गया? नगर को, शासक को, समाधि को या पादरी को। तो यह है प्रश्न संख्या छः सुपर संडे स्पेशल सीरीज आज के इस वीडियो का। और छह नंबर प्रश्न का कहना है कि मस्तबा किसे कहते हैं। मैं यही कहूँगा कि पूरा वीडियो आज का देखिएगा जरूर डेली की तरह, क्योंकि वीडियो देखेंगे तभी आपको बीच में अभी बहुत सारे बेहतरीन प्रश्न आएंगे और एकदम दिल से और रिलैक्स होके ईमानदारी पूर्वक अपने प्रश्नों का उत्तर दीजिएगा साथियों। तो मस्तबा किसे कहते हैं, छः नंबर का कहना है साथियों मस्तबा जो है वो समाधि को कहते हैं। किसे कहते हैं? समाधि को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सातवें प्रश्न का हम लोग जिक्र करने वाले हैं, प्रश्न संख्या सात। ध्यान से देखिए सातवां प्रश्न क्या कह रहा है। सातवें प्रश्न का कहना है कि प्रागैतिहासिक मानव द्वारा अंकित सर्वप्रथम चित्र प्राप्त हुए।
प्राग ऐतिहासिक मानवों के द्वारा सर्वप्रथम जो चित्र अंकित प्राप्त हुए वो अल्टमीरा में प्राप्त हुए, यानी अल्टमीरा जो है गुफा है, या लास्को की गुफा में, या एबू में, या अजंता में। ठीक है, तो प्राग ऐतिहासिक मानव द्वारा अंकित, अंकित मीन्स आशय यहाँ है बनाने से, बनाने से, यानी प्राग ऐतिहासिक मानव जो है पहली बार जो सर्वप्रथम जो चित्र मतलब बना हुआ था उनके द्वारा, तो वो चित्र सबसे पहले हमें कहाँ प्राप्त हुए, सबसे पहले कहाँ हमें पता चला कि हाँ ये प्राग ऐतिहासिक मानव द्वारा बनाया हुआ चित्र है। तो ऑप्शन के अनुसार आपको यहाँ देना, ऑप्शन आपके सामने है और आपको कमेंट्स करते जाना है फटाफट। उम्मीद करता हूँ कि आपके कमेंट्स आ रहे होंगे आज के टेस्ट संडे सीरीज का बेहतरीन, और इसके बारे में तो आपने अनुभव कर ही लिया है पीछे से अपना टेस्ट करके कि कितना आप टेस्ट में अच्छा रहते हैं और कितना आपकी परफॉर्मेंस बेस्ट चल रही है। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा ए, अल्टमीरा की गुफा में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हम आठवें प्रश्न की बात करने वाले हैं। प्रश्न संख्या आठ देखिए आपके सामने है और आठवां प्रश्न का कहना है सफेद रंग का मान होता है। ठीक है, सफेद जो रंग होता है यानी जो वाइट रंग होता है उसका जो मान होता है वो क्या सबसे कम होता है, सबसे अधिक होता है, या माध्यम में होता है मतलब बीच में, या इनमें से कोई नहीं होता। ठीक है, तो प्रश्न संख्या आठ, प्रश्न का कहना है कि सफेद रंग का मान होता है। तो साथियों ये वीडियो तीस प्रश्नों की सीरीज की है। संडे सुपर सीरीज में कम से कम तीस प्रश्न आपके होते हैं और उसमें आपको बेस्ट करना होता है आज की सीरीज का, जो कि आपको अच्छे से पता है कि अच्छे प्रश्नों की सीरीज संडे में अपडेट होती रहती है। और आज आपका एक रिसेंट कला का सवाल भी है और देखते हैं कि कितने लोग उसके बारे में जानकारी लेके रखे हैं, क्योंकि फेसबुक आप सभी चलाते हैं, जो है गूगल सूगल सभी आप चलाते हैं, लेकिन मुझे ये देखना है कि आप कितने एक्टिव रहते हैं उन सब चीज़ों पे अपनी जानकारियों को लेके। आज का सवाल आपका तय कर देगा। ठीक है, तो आठवां प्रश्न और इसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा आपका बी, सबसे अधिक। सफ़ेद रंग का मान जो होता है वो सबसे अधिक होता है। बी राइट आंसर प्रश्न संख्या आठ का। नौ नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या नौ आपके सामने अब है और नौ नंबर प्रश्न का देखिए क्या कहना है। प्रश्न संख्या नौ कह रहा है किस कला के चित्रों में प्रकाश तथा छाया का नाटकीय एवं मनोवैज्ञानिक प्रयोग किया गया। कौन से कला के चित्रों में, यानी उसमें से कौन सी कला के जो चित्र हैं उसमें प्रकाश और छाया का, यानी प्रकाश और छाया प्रकाश, देखिएगा एक छूट गया है, प्रकाश और छाया प्रकाश का नाटकीय और मनोवैज्ञानिक प्रयोग किया गया कौन सी कला के चित्रों में? रोकोको कला के चित्रों में, पात्र कला के चित्रों में, समकालीन कला के चित्रों में या बरोक कला के चित्रों में? तो साथियों, आज की सीरीज बहुत स्पेशल सीरीज है, हमेशा की तरह संडे में जैसे आपको मिलता है, और पूरी उम्मीद है कि हमारे सब्सक्राइबर साथी इसका जो है बेनिफिट लेंगे अच्छा और कला के क्षेत्र में एक अपनी अलग पहचान बनाएंगे एज ए टीचर नॉलेज के रूप में। तो साथियों, नौ नंबर प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो क्या होगा? तो वो हो जाएगा डी, बरोक कला। ठीक है, प्रकाश तथा छाया प्रकाश का नाटकीय और मनोवैज्ञानिक प्रयोग जिस चित्रों में कला के किया गया वो था बरोक कला। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, दस नंबर प्रश्न की तरफ देखिएगा। प्रश्न संख्या दस, प्रश्न का कहना है, धन्य है शांतिदूत नामक चित्र में किस गुफा के समान विशाल संयोजन किया गया है? ध्यान से प्रश्न को देखिएगा। धन्य है शांतिदूत, ये चित्र का नाम है, और इस चित्र में किस गुफा के समान विशाल संयोजन किया गया है? यानी इस चित्र में धन्य है शांतिदूत के चित्र में इनमें से किस गुफा के समान विशाल संयोजन किया गया है? बादामी गुफा के समान, यानी उस चित्र में किया गया है, जोगीमारा गुफा के समान, अजंता गुफा के समान या बाघ गुफा के समान। तो सवाल नंबर दस, प्रश्न संख्या दस, और बहुत ही सुझा हुआ और मझा हुआ प्रश्न है ये। ध्यानपूर्वक देखिएगा प्रश्न को और आराम से रिलैक्स होकर अपने प्रश्नों के उत्तर को दीजिएगा। एक बार में ईमानदारी से उत्तर दीजिएगा और उसी को आप कंफर्म मानिएगा, तभी आपकी टेस्ट जो है सफल होगी। आप टेस्ट अपना चेक कर सकते हैं कि हमारा क्या परफॉर्मेंस आज के वीडियो में सुपर संडे का रहा। तो दसवां प्रश्न जो है उसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा सी, अजंता की गुफा के। यानी धन्य है शांतिदूत नामक चित्र में जिस गुफा के समान विशाल संयोजन किया गया है उस चित्र में, वो है अजंता गुफा। इसके अलावा एक और गुफा है जिसके समान इस धन्य लोक में किया गया है विशाल संयोजन। तो एक तो हमने बता दिया अजंता, दूसरा कौन सा है कमेंट्स आप करके बताइएगा। ठीक है, अगला प्रश्न ग्यारह नंबर प्रश्न पे है हम लोग, प्रश्न संख्या ग्यारह। ग्यारहवां प्रश्न आपसे कह रहा है, असित कुमार हल्दर ने इनमें से किसका बांग्ला में अनुवाद किया?
बांग्ला में भाषा में अनुवाद किया? ठीक है, ग्यारहवां प्रश्न है ये। बांग्ला में अनुवाद किया हल्दर साहब ने, इसमें से किसका? मेघदूत का, ऋतु संहार, दोनों का या किसी का नहीं? तो बंगाल शैली के कलाकार, काफ़ी मशहूर कलाकार, कला के क्षेत्र में बंगाल शैली में इन्होंने इतने अच्छे और इतने ज़्यादा वर्क किए कि लोग बंगाल शैली में इनको बहुत अच्छे से जानते हैं। तो इन्होंने बांग्ला में अनुवाद किया है, इसमें से एक बुक का वो मेघदूत है उसका किया है, या ऋतु संहार का किया है, या दोनों का किया है, या किसी का नहीं किया है। तो फटाफट ड्रॉप करते जाइए कमेंट्स को, आराम से अपने प्रश्नों को मैं पढ़ रहा हूँ और आराम से आपसे मैं रिलैक्स होकर उत्तर ले लूँगा कमेंट्स का। और सभी न्यू सब्सक्राइबर और पुराने हमारे साथी याद रखें, पाँच जून से डेली नौ बजे आपकी रात में, रात की बात कर रहा हूँ, रात को नौ बजे हमारे Facebook page AMU classes art पे फॉलो कर लीजिए। पाँच से दस क्वेश्चन डेली मैं आपको लाइव पढ़ाऊंगा। लाइव में आप जो है अपने प्रश्नों को मैं पूछूंगा और पूछ के मैं बस उसका उत्तर नहीं दूंगा, वो आपको कमेंट्स के माध्यम से करना है और उसके ठीक वन आवर बाद उस प्रश्न का उत्तरमाला मैं उस पेज पे डाल दूंगा, जिससे आप अपने आप को मिला सकें कि हाँ कितना हमारा इसमें सही हुआ। तो ये पाँच जून से शुरू होगा, तो उससे पहले आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा उसमें फेसबुक पेज को हमारे फॉलो कर लीजिएगा। तो ग्यारहवां प्रश्न का सही जवाब जो है वो हो जाएगा आपका सी, दोनों का। किसका? दोनों का, मेघदूत और ऋतु संहार, दोनों को बांग्ला में अनुवाद किया असित कुमार हल्दर साहब ने। आगे बढ़ते हैं, बारह नंबर प्रश्न की तरफ रुख करेंगे। बहुत ही शानदार प्रश्न है ये भी अपने आप में। वैसे तो सभी प्रश्नों को बेहतरीन लिया गया है, कोशिश किया गया है। बारहवां प्रश्न कह रहा है कि असित कुमार हल्दर ने ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित कितने चित्र बनाए? ठीक है, असित कुमार हल्दर साहब ने ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित जो चित्र बनाए उस चित्रों की संख्या कितनी है? तीस चित्र बनाए उन्होंने, चालीस चित्र बनाए, पैंतालीस चित्र बनाए या पचास चित्र बनाए? ठीक है, प्रश्न समझ में आ गया। ऐतिहासिक घटनाओं पे उन्होंने चित्र बनाए हैं। वैसे तो बहुत सारे माध्यमों में उन्होंने चित्र बनाया है और बहुत सारे तरीकों से चित्र बनाया है, लेकिन ऐतिहासिक घटनाओं पे भी उन्होंने चित्र बनाए हैं। लेकिन उन घटनाओं, चित्रों की संख्या कितनी है जो ऐतिहासिक घटनाओं पे उन्होंने बनाया, ये हमारा बारहवां प्रश्न का कहना है आज के इस सुपर संडे के वीडियो में। ठीक है, तो बारहवें प्रश्न का सही जवाब कमेंट्स कर रहे होंगे, आपको पूरी उम्मीद है कि आपके कमेंट्स आ रहे होंगे। और इस प्रश्न का सही जवाब है ए तीस। ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित कितने चित्र बनाए असित कुमार हल्दर साहब ने? तीस चित्र बनाए। आगे बढ़ते हैं, तेरह नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या तेरह देखिएगा। तेरहवां प्रश्न आपका कह रहा है, ख्यालिशा सॉन्ग्स किस चित्रकार द्वारा बनाया गया चित्र है? ठीक है, ख्यालिशा सॉन्ग्स ये चित्र का नाम है और जिस चित्रकार द्वारा ये बनाया गया है चित्र, उस चित्रकार का नाम क्या शारदा चरण उकेल है, असित कुमार हल्दर, जोगेन चौधरी या जी आर संतोष? तो आधुनिक कला का वो कौन सा कलाकार है इसमें से जिसने बनाया ख्यालिशा सॉन्ग? ठीक है, तो ये है आपका प्रश्न संख्या तेरह और आप धीरे-धीरे अपने प्रश्नों के सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं। Special Sunday super series marathon का तीस प्रश्नों का सीरीज है और इस मैराथन संडे के तीस प्रश्नों में आज आपको देखना है, अपने आप को जांचना है, परखना है कि क्या है आज के आपके प्रश्नों के वीडियो के परफॉर्मेंस। तो तेरहवें प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो आपका हो जाएगा बी, असित कुमार हल्दर द्वारा। किसके द्वारा? असित कुमार हल्दर द्वारा। आगे बढ़ते हैं, चौदह नंबर प्रश्न की बात करने वाले हैं अब हम। प्रश्न संख्या चौदह देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार। ये सब प्रश्नों को बहुत सोच समझ के चुन के काफ़ी समय लेके बनाया गया है आज, और मैं उम्मीद करूंगा कि आपको सुपर पसंद आएगा आज का वीडियो मैराथन का, ये संडे का। कहना है प्रश्न का, सन 1956 से लेकर 1960 ईस्वी के बीच परमानंद चोयल किस जान परमानंद चोयल किस जानवर का गहरा अध्ययन किया था? यानी परमानंद चोयल जो कलाकार हैं, उन्होंने 1956 से लेकर 1960 ईस्वी के बीच में परमानंद चोयल साहब ने जो है एक जानवर का काफ़ी गहरा अध्ययन किया था। अब छप्पन से साठ के बीच में जितने साल हो गए उतने साल तक परमानंद चोयल साहब ने एक जानवर का काफ़ी गहरा अध्ययन किया था। वो जानवर है कौन सा? गाय का था अध्ययन किया था, घोड़े का, हाथी का या भैंसों का? ठीक है, ये चौदह नंबर प्रश्न है आपका और बहुत ही सुपर प्रश्न है ये भी अपने आप में, और, और भी आगे वीडियो आपके बहुत अच्छे हैं प्रश्नों के और आपको अच्छा लगेगा आज का सीरीज और आपकी परफॉर्मेंस मुझे उम्मीद है कि आप अच्छा देंगे। ठीक है, तो चलिए कमेंट्स करिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो साथियों चौदह नंबर प्रश्न का जो कहना है उसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा भैंसों का। ठीक है, इसीलिए आपने पढ़ा होगा कि परमानंद चोयल को भैंसों का चितेरा कहते हैं। आपने सुना होगा कि परमानंद चोयल को भैंसों का चितेरा कहते हैं। तो इसलिए कहते हैं क्योंकि 1956 से लेकर 60 के बीच उन्होंने इसी भैंसों पर काफ़ी गह जो है अध्ययन किया पहले। ठीक है, इसलिए उनको उसका चितेरा कहा गया।
आइए आगे बढ़ते हैं। पंद्रह नंबर प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह क्या कह रहा है? पंद्रहवें प्रश्न का कहना है, परमानंद चोयल ने इनमें से किन किन माध्यमों में कार्य किया है? ठीक है, परमानंद चोयल साहब, अभी उनके बारे में ऊपर आपने थोड़ा सा एक क्वेश्चन पढ़ा कि भैंसों के चितेरों के रूप में जाने जाते हैं, उन्होंने अध्ययन किया कुछ सालों तक और उन्होंने किन किन माध्यमों में अपना वर्क किया है। चोयल साहब ने वास माध्यम में किया है, टेम्परा माध्यम में किया है, तेल रंग माध्यम में, या इन सभी माध्यमों में उन्होंने कार्य किया है। ठीक है, पंद्रहवें प्रश्न का कहना है, और हाफ सीरीज पे आप पहुँच चुके हैं सुपर संडे के तीस प्रश्नों की सीरीज में आप हाफ पे हैं इस समय, यानी आधा हमारा प्रश्न हो चुका है इस वीडियो में, और आधे प्रश्नों का जो परफॉर्मेंस होगा, परफॉर्मेंस वो हमको लग रहा है बहुत बेस्ट होगा हमारे साथियों का, और उम्मीद हमेशा रहती है कि आप बहुत बेस्ट करें और TGT PGT कला में एक टीचर के रूप में उभर कर आएँ, ताकि आप भी कह सके कि हाँ हमने AMU CLASSES ये सब प्रश्नों का अध्ययन किया है। तो पंद्रहवें प्रश्न का जो कहना है उसका सही जवाब जो हमारा होगा वो हो जाएगा डी, सभी माध्यमों, यानी वास माध्यम में भी काम किया चोयल साहब ने, टेम्परा में भी किया और तेल रंग माध्यम में भी उन्होंने कार्य किया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। सोलह नंबर प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या सोलह हमारा क्या कहना है? सोलहवें प्रश्न का कहना है, किस आधुनिक कलाकार को बाबा के नाम से संबोधित किया जाता था? ठीक है, प्रश्न संख्या सोलह है आपके सामने। एक आधुनिक कलाकार है इनमें से जिनको बाबा शब्द के नाम से संबोधित किया जाता था। क्या उनका नाम भूरी सिंह शेखावत था, मंजीत बाबा, गोवर्धन लाल जोशी या देवकी नंदन शर्मा? ठीक है, तो इनमें से वो कौन सा आधुनिक कलाकार है जिन्हें निक नेम तरह समझ लीजिए, एक तरह से वो निक नेम था, जैसे कि आपने देखा होगा बंगाल शैली के कलाकार बाबू मोसाई कहा जाता है नंदलाल बसु साहब को, तो उसी तरह से इसमें से एक कलाकार है जिनको बाबा के नाम से संबोधित किया जाता था, वो कलाकार है कौन? ठीक है, तो साथियों सोलहवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा आपका सी, गोवर्धन लाल जोशी को। किसे कहा गया? गोवर्धन लाल जोशी को। ऑप्शन में मंजीत बाबा को मैंने इसलिए रखा है कि कई लोग मंजीत बाबा शब्द है तो बाबा देख के उनको लगेगा कि बाबा ही होंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, गोवर्धन लाल जोशी को बाबा कहा गया, संबोधित किया गया। ठीक है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। आगे बढ़ते हैं, सत्रह नंबर प्रश्न आपके सामने है, प्रश्न संख्या सत्रह।
सत्रहवें प्रश्न का क्या कहना है, देखिए कह रहा है देश के ऐसे पहले कलाकार जिन्होंने जनजातियों की कैनवास पर सौंदर्यमयी झांकियां प्रस्तुत की। यानी देश के पहले पहले ऐसे कलाकार जिन्होंने जनजातियों की, यानी जो जनजाति हैं, जैसे जो जनजातियां होती हैं, जैसे मान लीजिए दक्षिण भारत के असम में चले जाइए, एमपी में भी चले जाइए, इसी तरह से ना, नागपुर में चले जाइए, मतलब कुछ ऐसी जगहें हैं जहाँ पे जो है जनजातियाँ बिलोंग करती हैं, ठीक है। तो ये कह रहे हैं प्रश्न कि देश के ऐसे पहले कलाकार जिन्होंने जनजातियों की कैनवास पर सौंदर्यमय झांकियाँ प्रस्तुत की। सौंदर्यमय झांकियाँ से आशय ये हुआ साथियों कि कैनवास पर उन्होंने इन जनजातियों के चित्रों को बनाया। जैसे कहने का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए कि वो जनजाति कुछ अजीब तरीके से काम कर रहे हैं अपने, या ये सपोज एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए जंगल के किनारे बसे हुआ कोई जनजाति है और वो झोपड़ी रखा हुआ कुछ अजीब तरह से ज़िंदगी जी रहा है, तो उसको उन्होंने अपने कैनवास पे उतारा। तो वही चीज़ें कह रहा है कि सौंदर्यमयी झांकियाँ अपने कैनवास पे उन्होंने जनजातियों की प्रस्तुत की। उस कलाकार का नाम क्या है? गोवर्धन लाल जोशी, सुरेंद्र पाल जोशी, हिम्मत शाह या सुरेश शर्मा। तो प्रश्न समझ गए। आपको मैं प्रश्न इसीलिए समझा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए कि प्रश्न पूछना क्या चाहता है, तो इसलिए प्रश्न को बनाया गया है तो समझाना भी जरूरी है। तो चलिए ड्रॉप करते जाइए फटाफट अपने प्रश्नों के उत्तरों का। और नोटिस आपने सुन ही लिया है, एक बार और फिर कह देता हूँ कि 5 जून से आपको डेली 5 से 10 क्वेश्चन कम से कम रहेंगे। लाइव क्लास फेसबुक पे हमारे AMU CLASSES ART पे यही लोगो है, आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के वो लिंक मिलेगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पे डेली 5 जून से रात में 9 बजे मैं आपको ये वीडियो लाइव दूंगा। उसमें आपके प्रश्न को मैं बताऊंगा नहीं, इसी तरह से सब उसके बारे में पूछूंगा, लेकिन उत्तर नहीं दूंगा। उत्तर कब दूंगा? प्रश्न जब बता लूँगा उसके ठीक एक घंटे बाद मैं आपको उत्तरमाला उस पर सेंड करूंगा पेज पे, और आप मिलाइएगा कि आपने कितना रिस्पांस उसमें दिया। तो उम्मीद करता हूं कि इस तरह का परफॉर्मेंस जो शुरू करने वाले हैं आपको पसंद आएगा। कमेंट्स जरूर बताइएगा कि सर हाँ ठीक है, ये जो शुरू कर रहे हैं बहुत अच्छा है, बताइएगा जरूर, ठीक है। तो सत्रहवें प्रश्न का सही जवाब जो है वो हो जाएगा गोवर्धन लाल जोशी ने, ठीक है। आपने इनकी एक चित्र सुना होगा धान रोपते हुए, तो क्या है, जनजातियों से संबंधित चीज़ों को काफ़ी उन्होंने बनाया है, उसमें उनका एक चित्र भी है धान रोपते हुए, ठीक है। आगे बढ़िए, अट्ठारह नंबर प्रश्न को देखिए, प्रश्न संख्या अट्ठारह क्या कहना है। अठारहवें प्रश्न का कहना है, आधुनिक कलाकार उषा रानी हुजा ने अपने पूरे जीवन काल में कितने मूर्ति शिल्पों का निर्माण किया?
ठीक है, उषा रानी हुजा एक फीमेल कलाकार हैं, एक फीमेल कलाकार थी वो, ठीक है, अब दुनिया में नहीं है, लेकिन उन्होंने अपने पूरे जीवन काल में कितने मूर्ति शिल्पों का निर्माण किया, ये पूछ रहा है आपका प्रश्न संख्या अट्ठारह। ठीक है, पचास मूर्ति शिल्पों का निर्माण किया पूरे जीवन काल में, या पचपन, या साठ, या पैंसठ। ठीक है, तो ये है हमारा अट्ठारह नंबर प्रश्न। आप देख रहे हैं सुपर संडे मैराथन, ठीक है, सुपर संडे मैराथन सीरीज हमारे साथी देख रहे हैं और इस मैराथन में तीस प्रश्नों की सीरीज है आपके पास और आप इस सुपर संडे मैराथन में अपने आप को टेस्ट कर रहे हैं कि क्या है आज की हमारी बेस्ट परफॉर्मेंस इस कला के बनाए हुए प्रश्नों के हिसाब से। ठीक है, तो उषा रानी हुजा ने पूरे जीवन काल में जितने मूर्ति शिल्पों का निर्माण किया उनकी जो संख्या है वो है पचपन। कितनी है? पचपन है। ठीक है, आगे बढ़िए, उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रश्न संख्या उन्नीस क्या कह रहा है? उन्नीस नंबर प्रश्न का कहना है, कलाकार हिम्मत शाह ने इनमें से किन माध्यम में उभारदार मूर्तियों का निर्माण किया? ध्यान से समझिएगा, हिम्मत शाह ने माध्यम इस्तेमाल किया उभरदार मूर्तियों का निर्माण करने में, तो कौन से माध्यम का इनमें से इस्तेमाल किया उन्होंने उभरदार मूर्तियों का निर्माण करने में हिम्मत शाह ने? ठीक है, प्लास्टर में इस्तेमाल किया उभरदार मूर्तियों के लिए, या सेरेमिक में इस्तेमाल किया माध्यम का, या टेराकोटा में इस्तेमाल किया, या इन सभी माध्यमों का उन्होंने उभरदार मूर्तियों को निर्माण करने में इस्तेमाल किया। ठीक है, तो उन्नीस नंबर प्रश्न है, शाह साहब ने उभरदार मूर्तियों का निर्माण करने में कौन से माध्यम का सहारा लिया, इस्तेमाल किया, प्रयोग किया, यूज किया, जो भी कह लीजिए। ठीक है, तो चलिए कमेंट्स करते जाइए, फटाफट कमेंट्स करिए हमारे साथियों, और फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर लीजिएगा क्योंकि आपको नोटिस मिल चुका है कि वहाँ क्या होने वाला है पाँच जून से। ठीक है, और शेयर करिए, पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए ताकि बाकी लोग भी जुड़ें, क्योंकि वो जब जुड़ेंगे तभी जाके जो है और लोग कुछ हम लोग को सीखने को एक दूसरे से मिलेगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो है सभी, यानी प्लास्टर में भी, सेरेमिक में भी और टेराकोटा, तीनों माध्यमों में उभरदार मूर्तियों का निर्माण किया हिम्मत शाह जी ने। ठीक है, आगे बढ़ें। बीस नंबर प्रश्न यही था जो कल आपका आन ही लाया हुआ था पूरे बवाल मचाए पड़ा था हमारे कल के वीडियो में, और बिल्कुल होना भी चाहिए क्योंकि मिसअंडरस्टैंडिंग जो है पहले ही प्रश्न पे हो गई और आप लोग का जवाब देख के बहुत खुशी हुई कि आप लोग का ध्यान था। जितने लोगों ने कहा, जितने लोगों ने इस बात का कहा कि सर इसका आंसर ए होगा, तो बिल्कुल सही जवाब था आपका, क्योंकि मेरा ही ध्यान हटा था और मैंने जो है कुछ और विकल्प बोल दिया था। ठीक है, तो यही था पेरिस के यूनेस्को इमारत पर the wall of the moon भित्ति चित्र बनाया किसने, यही कल का चर्चा था। और जिन लोगों ने इस कमेंट्स को किया कि सर ये नहीं ये होगा, सर उसको ध्यान से देखिए, सर वो उत्तर गलत हो गया है, आप सबका थैंक यू, धन्यवाद। और इस बात को मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि मेरा ध्यान हटा था और उत्तर वहाँ पे गलत हो गया था। तो इसका सही जवाब था जॉन मीरो। ठीक है, तो इस प्रश्न को मैंने इसीलिए ले लिया है आज वीडियो में 20 नंबर पे, ताकि जो कल आप लोगों ने वीडियो देखा है उसमें ये रिपीट आपका हो जाए और आप फिर से अपने प्रश्नों को ध्यानपूर्वक क्लियर कर लें। तो क्लियर है, बिल्कुल परफेक्ट है, यही आंसर है इसका, ना कि ये ये हमने बोल दिया था कल जो कि गलत है। ठीक है, जॉन मीरो होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 21 नंबर प्रश्न पे अब हम लोग हैं। प्रश्न संख्या 21 आपके सामने है और प्रश्न का कहना है कि कलाकार ज्योति स्वरूप ने आंतरिक जंगल में कितने चित्रों को चित्रित किया। ठीक है, कलाकार ज्योति स्वरूप ने आंतरिक जंगल, आपको पता ही है उनकी श्रृंखला आंतरिक जंगल, जिसको आप इनर जंगल भी कहते हैं, आप कई जगह इनर जंगल लिखा होता है। ठीक है, इनर जंगल किसने बनाया इस चित्र को, तो वही चीज़ है, उसी को आंतरिक जंगल कहते हैं हिंदी में। तो कलाकार ज्योति स्वरूप स्वरूप ने आंतरिक जंगल में पूछ रहा है कितने चित्रों को चित्रित किया है। 50 से अधिक चित्रों को चित्रित किया उसमें, या 50 से कम, या 100 से अधिक, या 100 से कम। ठीक है, तो प्रश्न यही है। कई लोग देखे हैं, हमने कमेंट्स करते हैं कि सर बुक कौन सी पढ़ें, कौन सी बुक अच्छी रहेगी। तो सबसे पहले मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि रीता प्रताप की बुक रख लीजिए और उसको पढ़िएगा। पढ़ने का मतलब बहुत अच्छे से पढ़िएगा पेज को, क्योंकि बहुत अच्छे से जब पढ़ेंगे तो जो हम पढ़ाते हैं आपको खुद पे खुद पता चल जाएगा कि सर ने कितनी गहराई से उस प्रश्नों को पढ़ा है और किताबों से प्रश्नों को उठाया है। और आपके लिए कभी-कभी नया लगता है, लेकिन वो है नया कुछ नहीं, सब किताबों में ही है। अगर आपने रीता प्रताप की बुक को बहुत अच्छे से पढ़ लिया तो आधे प्रॉब्लम आपने अपना सॉल्व कर लिया है। और एक दो प्रश्न, ए, रिवीजन क्लास के और भी ले लीजिएगा, जैसे कि मान लीजिए यूथ कंपटीशन जो आ रहे हैं, नया वाला रिसेंट वो ले लीजिएगा। उसके अलावा जो है आपको मैंने बताया था कि घटना चक्र मिले तो वो ले लीजिएगा। और अपडेट रहिएगा, जो आप सोशल मीडिया पर रहते हैं तो उस पर अपडेट रहिएगा कला के क्षेत्र से क्या क्या। कला के क्षेत्र मतलब सिर्फ कला बनाने से ही नहीं होता है, संगीत से लेके कला के अभिनय से लेके हर चीज़ कला के क्षेत्र से जो कला है वो आता है। तो वो सब चीज़ें अपने ध्यान में रखिएगा, नोट करके वो सब चीज़ें भी पूछी जाती हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि समझ गए होंगे मेरी बातों को। और इस प्रश्न का उत्तर हम लोग देखते हैं क्या होगा, तो इसका सही जवाब होगा सी, सौ से अधिक। यानी ज्योति स्वरूपम स्वरूपम ने आंतरिक जंगल में जितने चित्रों को चित्रित किया, यानी इनर जंगल में, वो सौ से अधिक चित्र हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या आपका कितना है ये देख लेते हैं, इक्कीस नंबर हो गया, बाईस नंबर। बाईसवां प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, प्रश्न संख्या बाईस। बाईसवें प्रश्न का कहना है, किस कलाकार ने अपने जीवन के आखिरी पड़ाव में मेटल स्केप के छोटे-छोटे अमूर्त शिल्पों का निर्माण किया? ध्यान से देखिएगा प्रश्न। इसमें से एक कलाकार हैं जिन्होंने अपने जीवन के आखिरी पड़ाव में, मतलब उनका, उनके ज़िंदगी का आखिरी पड़ाव, मतलब आशय ये हुआ कि मान लीजिए सत्तर उत्तर साल के अगर मान लीजिए हैं एग्जाम्पल के तौर पे, तो सत्तर साल के हैं मतलब अपनी ज़िंदगी के आखिरी पड़ाव जी रहे थे, उसके बाद दुनिया से चले गए, तो उस आखिरी पड़ाव में उन्होंने मेटल स्केप के छोटे-छोटे अमूर्त शिल्पों का निर्माण किया था। वो कलाकार हैं कौन, क्या नाम है उनका? हिम्मत शाह, उषा रानी हुजा ने, ज्योति स्वरूप ने या रामकिंकर बैज ने? ठीक है, जीवन के आखिरी पड़ाव में मेटल स्केप के छोटे-छोटे अमूर्त शिल्पों का निर्माण करने वाले इनमें से कलाकार कौन है? प्रश्न संख्या बाईस, ये प्रश्न है आपका और उत्तर आपको कमेंट्स के माध्यम से करना है। काफ़ी करीब हैं आप अपने प्रश्नों के, तीस प्रश्नों की सीरीज में तीसवा प्रश्न जो है वो आपका सवाल है रिसेंट कला का, जो आपको अपने उत्तर के माध्यम से हमको ज़्यादा से ज़्यादा आज के सुपर संडे सीरीज में देखना है कि कितने लोग उत्तर क्या दे रहे हैं और बिल्कुल ईमानदारी से देना है, ठीक है। तो इस बाईस नंबर प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा उषा रानी हुजा ने। किसने? उषा रानी हुजा ने। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तेईस की तरफ बढ़ेंगे। तेईस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। तेईसवें प्रश्न का कहना है साथियों, किस आधुनिक कलाकार ने 2012 में जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जयपुर में म्यूरल का इंस्टॉलेशन किया? ठीक है, आधुनिक कलाकार इसमें से वो हैं जो उन्होंने 2012, सन 2012 में जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो जयपुर में है वहाँ पे म्यूरल का इंस्टॉलेशन किया था। उस आधुनिक कलाकार का नाम क्या गोवर्धन लाल जोशी था, सतीश गुजराल था, राम जायसवाल या सुरेंद्र पाल जोशी। तो इसमें से वो कौन सा आधुनिक कलाकार है जिन्होंने 12 में 2000 जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर म्यूरल का इंस्टॉलेशन किया? यह है आपका 23 नंबर प्रश्न और आप अपने 30 प्रश्नों के सुपर संडे सीरीज के तेईसवें प्रश्न पे हैं और आज आप फाइनल सबमिट करेंगे अपना बेस्ट देके कि कितना आज आपका बेस्ट होगा और आप अपने आखिरी सवाल यानी 30 नंबर सवाल का उत्तर देने के साथ अपना बेस्ट परफॉर्मेंस आज का सबमिट करेंगे आप डेली की तरह, जैसे कल आपने किया, ठीक है। ईमानदारी पूर्वक, ईमानदारी का मतलब आप समझ रहे हैं कि हमने क्या बताया है। तो तेईस का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा सुरेंद्र पाल जोशी। किसने? सुरेंद्र पाल जोशी ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौबीस नंबर प्रश्न की तरफ हम लोग हम हैं और चौबीस नंबर प्रश्न देखिए, हर तरह से हर टॉपिक से इसमें मिला के मैंने प्रश्न को डाला है आज के सीरीज में। तो आधुनिक से भी था और चीज़ों से भी था और देखिए अब सिंधु सभ्यता से भी कुछ है। तो प्रश्न चौबीस नंबर का कहना है, सिंधु सभ्यता के किस नगर में केवल तीन मिट्टी की मोहरें मिली हैं? सिंधु सभ्यता का कौन सा नगर है जिसमें तीन मिट्टी की मोहरें केवल मिली? ठीक है, मोहनजोदाड़ो में, हड़प्पा में, बनवाली में या लोथल में। तो 24 नंबर प्रश्न, प्रश्नों की सीरीज में काफ़ी करीब हैं आप अपने फाइनल सबमिट पे लेके, यानी फाइनल सबमिट मतलब कि आप 30 तक जाते जाते अपने प्रश्नों का फाइनल सबमिट करेंगे और तीसवा प्रश्न आप हमें जवाब के रूप में अपने कमेंट्स में देंगे, क्योंकि वो हमारा सवाल है रिसेंट कला का जो हाल ही में अभी-अभी खोजा गया है, इसलिए मैंने उस प्रश्न को मेंशन किया है, ठीक है, कला के क्षेत्र में। तो चलिए बताइएगा उसको भी और बताइए इस प्रश्न को भी कि किस नगर में केवल तीन मिट्टी की मोहरें मिली सिंधु सभ्यता के। तो प्रश्न संख्या 24 का जो कहना है उसका जो सही जवाब होगा साथियों वो हो जाएगा आपका ए, मोहनजोदाड़ो में। कहाँ पे? मोहनजोदाड़ो में, ठीक है। आगे बढ़िए, 25 नंबर प्रश्न की तरफ अब हम लोग हैं। प्रश्न संख्या 25, 25 नंबर प्रश्न का क्या कहना है, देखिए कह रहा है मोहनजोदाड़ो से प्राप्त टिकरे में कौन सी आकृति, आकृति का रेखा चित्र उत्कीर्ण है? यानी मोहनजोदाड़ो से हमें एक टिकरा प्राप्त हुआ, टिकरे, उसमें उस टिकरे में एक आकृति का रेखा चित्र उत्कीर्ण था। तो जो टिकरे में आकृति का रेखा चित्र उत्कीर्ण था वो किस चीज का था उत्कीर्ण किया गया था? मुद्राओं की उत्कीर्ण की गई थी रेखा चित्र, या नाव की, या पशु की, या पुरुष की?
सबसे पहली बात यह कि आपने प्रश्न को समझ लिया कि नहीं। मैं प्रश्न पहले समझाने की आपको हमेशा कोशिश करता हूँ, क्योंकि समझना बहुत जरूरी होता है। और ये प्रश्न आपसे कह रहा है कि एक टिकरा मिला मोहनजोदाड़ो में, तो उसमें एक आकृति का रेखा चित्र उत्कीर्ण था उस टिकड़े में, तो वो क्या था? मुद्रा का था, नाव का था, पशु की थी या पुरुष की आकृति उत्कीर्ण थी? ठीक है, समझ गए प्रश्न? तो समझ गए होंगे तो आपके कमेंट्स भी फटाफट आ रहे होंगे। काफ़ी करीब हैं आप अपने सुपर सीरीज संडे के इस स्पेशल सीरीज मैराथन में। और पच्चीसवां प्रश्न आपसे पूछा गया है, जिसका सही जवाब है बी, नाव की। किसका रेखाचित्र उत्कीर्ण था? नाव की, उस टिकरे में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। छब्बीस नंबर प्रश्न देखिए। छब्बीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है आप देख सकते हैं। सिंधु सभ्यता के चित्रमय लिपि में कितने चिन्हों का प्रयोग हुआ है? यानी सिंधु सभ्यता में चित्रमय लिपि का विकास हुआ। ठीक है, सिंधु सभ्यता में जो लिपि थी वो चित्रमय लिपि थी। चित्रमय लिपि से मतलब यह है कि उस समय की जो लिपि थी, जैसे मान लीजिए ब्राह्मी लिपि हुआ, देवनागरी लिपि हुआ, तो ये सब चीज़ें हम लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन सिंधु सभ्यता में जो लिपि थी वो चित्रमय थी। चित्रमय मतलब कि चित्रों से सजी हुई थी वहाँ उसकी लिपि, इसलिए उसको चित्रमय लिपि कहा गया। तो उस चित्रमय लिपि में कितने चिन्हों का प्रयोग हुआ था, ये पूछ रहा है प्रश्न हमारा। ठीक है, यानी कि उस समय जैसे मान लीजिए जो भी मोहरें मिली, जो भी मिली, तो उसमें लिपि के साथ साथ चित्र ज़्यादा बने हुए थे, कुछ ना कुछ चीज़ों के चित्र बने हुए दिखाई देते थे, इसलिए उस समय के सभ्यता को चित्रमय लिपि का विकास कहा गया। और उसमें चिन्हों का जो प्रयोग किया गया कितना किया गया, पाँच सौ, साढ़े चार सौ, तीन सौ छियानवे या दो सौ छियानवे। छब्बीस नंबर प्रश्न का यही कहना है और उम्मीद करता हूं कि प्रश्न समझ गए होंगे। सुपर संडे स्पेशल सीरीज आज की और छब्बीसवें प्रश्न पे आप हैं और हमारे साथी जो भी कला के जुड़े हुए हैं नए, कैसा लगता है उनको वीडियो, जो नए हैं रिसेंट जुड़ रहे हैं, क्या उनको हमारी वीडियो पसंद आ रही है ज़रूर बताएंगे। और प्लेलिस्ट में भी आपको काफ़ी मात्रा में जो है वीडियो मिलेगा, वहाँ आप जुड़ेंगे और वहाँ देख सकते हैं। और फेसबुक नोटिस जो हमने दिया है वो आप उसमें ज्वाइन हो जाइए, वहाँ भी आपको पाँच जून से शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो छब्बीस नंबर प्रश्न का सही जवाब जो है वो हो जाएगा सी, तीन सौ छियानवे चिन्हों का प्रयोग हुआ। सिंधु सभ्यता के चित्रमय लिपि में तीन सौ छियानवे चिन्हों का प्रयोग हुआ, इसको याद रखिएगा। ठीक है, सत्ताईस नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या सत्ताईस देखिए क्या कह रहा है। सत्ताईसवें प्रश्न का कहना है हमारे, सिंधु घाटी सभ्यता का अंत लगभग कितने ईसा पूर्व में हुआ माना जाता है? यानी सिंधु घाटी सभ्यता का जब अंत हुआ तो वो लगभग कितने ईसा पूर्व माना जाता है, माना जाता है। यानी सिंधु घाटी सभ्यता का अंत माना जाता है कितने ईसा पूर्व में? एक हजार ईसा पूर्व, चौदह सौ ईसा पूर्व, सत्रह सौ ईसा पूर्व या पंद्रह सौ ईसा पूर्व। ठीक है, सत्ताईसवां प्रश्न है ये आपका। सिंधु सभ्यता से भी कुछ क्वेश्चन हमने ये लिया था ताकि ये भी आपके साथ जो है याददाश्त के तौर पे बना रहे। तो आज की मैराथन क्लास कैसी है संडे की, ये ज़रूर आप कमेंट्स करते रहिएगा कि मैराथन क्लास कैसी लगती है संडे की आपकी। और संडे स्पेशल ऐसे ही आपकी मैराथन मिलती रहेगी और ऐसे ही अच्छे प्रश्न मिलते रहेंगे। बने रहिए डेली और डेली एक दूसरे को जोड़िए और हमारे हिम्मत को अपने हिम्मत के साथ जोड़िए, एकजुट होइए और हम लोग अपनी कामयाबी को हासिल करेंगे। हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो चलिए सत्ताईसवें प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हमारा हो जाएगा डी, पंद्रह सौ ईसा पूर्व। लगभग पंद्रह सौ ईसा पूर्व माना गया सिंधु घाटी सभ्यता का अंत। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अट्ठाईस नंबर प्रश्न का जिक्र करेंगे वाले हैं हम लोग। अट्ठाईसवां प्रश्न आपके सामने है, देखिएगा। और ये प्रश्न आपके देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है। किस शैली में सर्वाधिक एक चश्म के चेहरे और एक चश्म मुद्रा का अंकन हुआ है? ध्यान से देखिएगा, इसमें एक शब्द इस्तेमाल किया गया है सर्वाधिक। सर्वाधिक मतलब कि सबसे ज्यादा एक चश्म के चेहरे इस्तेमाल किए गए और एक चश्म का मुद्रे का भी अंकन किया गया। सर्वाधिक वो किया गया, उसके अलावा भी जो है और चश्म का यूज किया गया है, लेकिन सर्वाधिक शब्द का यहाँ इस्तेमाल किया गया है, इसलिए उसके अनुसार आपका विकल्प आपको आंसर देना है कि किस शैली में सबसे अधिक यानी सर्वाधिक एक चश्म के चेहरे और एक चश्म के मुद्रा का अंकन हुआ है। मुगल शैली में हुआ है या राजस्थानी शैली में, पटना शैली में या कांगड़ा शैली में। प्रश्न हमारा 28 का कहना यह है। ठीक है, पहली बात तो प्रश्न हमारा ये हो गया जिसका उत्तर आपको कमेंट्स में देना है। और एक चीज और आपसे इस पे हम जो है चर्चा करेंगे। इस सवाल में, इस प्रश्न में जो हमने मार्क किया है, आपको देख लीजिए नीले से जो, कि सर्वाधिक एक चश्म के चेहरे और सर्वाधिक एक चश्म की मुद्रा। तो जो ये एक चश्म मुद्रा शब्द है, इसमें एक चश्म मुद्रा का आशय क्या है, मुद्रा से मतलब क्या हुआ इसका, यहाँ मुद्रा का आशय क्या कहना चाहता है हमारा सवाल, ये आपको कमेंट्स के माध्यम से बताना है कि चश्म के चेहरे तो आपको समझ में आ रहे होंगे, लेकिन एक चश्म मुद्रा का मतलब क्या कहना चाहता है वो, ये आप हमको कमेंट्स में बताइएगा। और इस प्रश्न का उत्तर के साथ आपको हमको वो भी बताना है, क्योंकि इस प्रश्न का उत्तर तो हम देंगे ही, लेकिन उसका उत्तर आप कमेंट्स में देंगे कि ये जो एक चश्म है इसका क्या आशय है, ये क्या कहना चाहते हैं एक चश्म मुद्रा का मतलब। और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है मुगल शैली में। ठीक है, मुगल शैली में सर्वाधिक एक चश्म के चेहरे और एक चश्म मुद्रा का अंकन हुआ। उसके अलावा पौने दो चश्म का भी हुआ है, लेकिन सर्वाधिक एक चश्म का हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
उनतीस नंबर प्रश्न और इसके बाद आपके सामने आएगा आखिरी प्रश्न जो आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद जो आएगा वो आपसे पूछने वाला प्रश्न है। तो यहाँ तक हम बताएँगे और आखिरी आप बताएँगे और फाइनल सबमिट होगा हमारा प्रश्न कितना सही गया सुपर संडे मैराथन सीरीज में। प्रश्न कह रहा है कि सित्तनवासल गुफा में पौने दो चश्म के चेहरों का अंकन किस युग की देन है? जो सित्तनवासल गुफा है उसमें पौने दो चश्म के चेहरे मिले हैं, ये तो क्लियर हो गया, एक प्रश्न ये भी हो गया। तो ये जो अंकन मिला है वो कौन से युग की देन है, यानी किस युग की देन की है उसमें चित्रों के पौने दो चश्म के चेहरे का अंकन उस गुफा के मौर्यकालीन युग की देन है, शुंगकालीन युग की देन है, पल्लवकालीन युग की देन है या सातवाहन युग की देन है। ठीक है, उनतीस नंबर प्रश्न, वीडियो का सुपर संडे मैराथन का आखिरी प्रश्न, और इसके बाद जो प्रश्न है वो आपका सवाल है जो हम आपसे पूछते हैं और आप उसका जवाब उम्मीद करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट में ईमानदारी से बिना किसी सर्च वगैरह के पहले देंगे, उसके बाद फिर आप अपने सेटिस्फेक्शन के लिए गूगल सर्च वगैरह करेंगे। उमन, ये ईमानदारी से करिएगा आप, तभी जाके आपकी टेस्ट जो है आपकी काबिलियत सफल होगी एग्जाम में। तो चलिए, पौने दो चश्म के चेहरे का अंकन जिस युग की देन है सित्तनवासल के गुफा में, वो युग था पल्लवकालीन युग। कौन सा युग था? पल्लवकालीन युग। तो साथियों, उम्मीद करता हूँ कि आज की हमारी सुपर संडे मैराथन की आज की वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी। दिल से बताइएगा। और आगे बढ़ते हैं अपने सवाल की तरफ जो हमने आपसे आज पूछने के लिए बनाया है सवाल। रिसेंट क्वेश्चन है ये, हाल फिलहाल में इसको खोजा गया है अभी, और बहुत ही लाजवाब प्रश्न है ये, हाल के ही करंट है ये कला के प्रश्न। हाल ही में पुरातत्वविदों को प्राचीन मिस्र की देवी देवताओं के कितने चित्र मिले हैं? यह है आपका प्रश्न। बिना सर्च किए गूगल के इस प्रश्न का पहले उत्तर दीजिएगा और पूरा ज्यादा से ज्यादा मात्रा में, ज्यादा से ज्यादा मात्रा में मैं चाहूंगा कि इस प्रश्न का उत्तर आए ईमानदारी से कि हाल ही में अभी रिसेंट में ही पुरातत्वविदों को प्राचीन जो मिस्र है, प्राचीन मिस्र यानी एंशिएंट इजिप्ट की देवी देवताओं के कितने चित्र मिले हैं? पैंतीस मिले, छियालीस मिले, पच्चीस मिले या पचपन मिले? पहली बात तो प्रश्न हो गया। दूसरी बात मजे की इसमें यह है कि जो चित्र मिले हैं वो इतने अच्छे और सुरक्षित हैं, उसके रंग वगैरह जो है, संयोजन जो है उसका, वो इतने अच्छे से है कि वैज्ञानिक और पुरातत्व इस बात पे लगे हुए हैं कि इतने सालों तक पड़ा हुआ वो चित्र उसमें जो है अभी तक अपने रंगों को निखार रहा है, इसकी क्या खासियत है, पहली बात, ठीक है। और आपको मैं बता दूं कि वो चित्र जो है कालिख और जो चिड़ियों का बीट होता है उसकी वजह से ढक गया था। इसे कालिख की कालिख हो जाता है, जम जाता है, और चिड़िया जो है बैठती हैं जगह जगह पे तो बीट कर देती हैं, तो वो उन्हीं की वजह से वो ढक गया था, जो बाद में जो है अचानक से पूरा तत्वों की वजह से साफ हुआ और वो सामने आ गया चित्र। और उस टोटल चित्रों की संख्या देखा उन्होंने, और वो भी हाल ही फिलहाल में ये हुआ है। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर दीजिएगा और बताइएगा कि आज की सुपर संडे मैराथन सीरीज कैसी लगी, जरूर बताइएगा। और आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मुलाकात करते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, गुड नाइट साथियों।